चलिए तो जटपट लोग माग करें और हेडिंग लिखने कॉपी में अप्रेजल ओफ एल्पीजी पॉलिसी अप्टु वाट एक्सेंट एल्पीजी पॉलिसी वर सक्सेस्फोल तो दो कॉलम्स अब लोग अपनी कॉपी में बना ले पेज को सेंटर फोल्ड करके लेफ्ट में कानिंग डाल दें मेरिट्स ऑफ लिब्रलाइजेशन प्रिविटाइजेशन और राइट साइड में हेडिंग डाल दें वाट इस कॉल्ड लाइज दी मेरिट्स ऑफ ऐल पीजी पॉलिसीज समझा क्या तो अप लाइंग कंशर्वेटियू पर आते हैं और बाद में पिर मेर सबसे ज़्यादा निगलेट किसको किया अग्रिकल्चर को एक्चुली पॉलसी में निगलेट नहीं किया गया था मैं आपको सचा ही बताता हूं इसकी जब कोक और पेपसी जैसी कंपनीज को इंडिया में बिजनस करने का लाइसेंस मिला तो दॉक्टर मनौन सिंग जी ने यहां से इंपोर्ट किया था अधा टि उसकों वहाँ पर एक्सरेंट कभी किया ही नहीं Holy फwn eg सो फॉइंट लिग लीजे निग्वैक रफ मांग तर लीजए इससाम कॉंपर ब्स निगलेट और हिड़ी抵 कर लिजे सर्फ डॉपर्स दिवर्ण growth and it slipped down miserably to two to three percent per annum बस इतना लिखिए और कुछ जादा लिखने की ज़रत नहीं है इसी में स्मॉल ए अग्रिकल्चर इसन इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ प्रॉमिटल स्मॉल भी प्रिंसिपल सोर्स ऑफ लेबर सप्लाई सरी यह कैसे हो गया जब लोग खेती बाड़ी करते हैं तो साल पर खेती बाड़ी का काम चलता रही है मान लिए छे महीना खेती बाड़ी काम चला साथ महीना चला चार महीना चला जो बाकी टाइम बजगिया उस टाइम पे यह लोग फैक्टरीज में जाके लेबर का काम करते हैं तो जब अग्रिकल्चर सेक ही नहीं तो labor कभी-कभी बहुत surplus supply में भी available होता है जो चार महीने गाउं में काम कर रहा है आट महीने शहर में काम कर रहा है अब पूरे बारा महीने वो शहर में आ गया तो labor supply बढ़ने की वैसे क्या होगा बचो the wage rate in the economy will go down is that clear और C point mark करिए significant source of demand for industrial product like thrashers and tractors तो यहां पर raw material का जो supply था this will also reduce जब खेती बाड़ी होगी नहीं so-called labor may increase but the wage rate will go down और जब खेती बाड़ी ही नहीं होगी तो क्या लोग tractor वगरा खरीदेंगे thresher खरीदेंगे बिल्कुल नहीं खरीदेंगे तो इन चीज़ों की demand भी market में गिर जाएगी और जब इनकी demand market में गिरेगी तो what will happen in companies का profit गिर जाएगा and industrialization को भी थोड़ा सा जटका लग जाएगा तो जब खेती नहीं होगी तो महिंदरा का tractor नहीं बिकेगा सोनालिका का tractor नहीं बिकेगा there after इन चीज़ों की demand कम होने की वएसे इनके profits कम होंगे तो it will lead to industrial unemployment as well नहीं समझे बात को tractor की demand ही नहीं बाशार में जब tractor की demand नहीं तो tractor बनाने लिए factory क्या 24 गंटे चलेगी वो सकता है वो एक ही shift आठ गंटे भी चले समझा क्या so this may lead to आप लिख भी लीज़े यहां पर industrial unemployment बिकली अप्डेट इस चलेगा urban concentration of the growth process another issue चलेगा फर्स पॉइंट से highly closely connected है जब जादा से जादा लोग rural sector में unemployed होंगे तो जादा growth आपको कहां पर नज़र आएगी urban area में या rural area में urban area की growth जादा होगी so किसी भी multinational company अगर हम बात करें क्या वो rural area में अपने products हो बेचना चाहेंगे factory दरूर rural area में लगाएंगे क्योंकि lands अस्तावल जाएगा labor supply cheap होगी but will they be willing to sell their products और make such products जो rural area को support करें बिल्कुल भी नहीं क्योंकि उनसे आने वाला revenue बहुत कम होगा तो हमेशा वो चाहेंगे कि हम ऐसे products बनाएं जिनको जादा जादा urban area में बेचा जाए so this resulted into rural urban gulf the rural people turned into the state of what is called as poverty and urban people continued to grow rich basically so rural urban gulf implies economic dualism हो जाएगा जहां पर करीब लोग गाउं में जादा से जादा होते जाएंगे और रही इस लोग शहर में जादा जादा और गाउं यह लोग जब शहरों में आएंगे तो उनको low paid jobs मिलेंगे worker का house help का उनको कभी high paid job मिलेगा ही नहीं जब high paid job उनको मिलेगा ही नहीं क्या कभी भी rural area ग्रो करेगा यह कभी भी जिंदगी में ग्रो करेगा ही नहीं समझ में आ गया अपने टाटा का दो नाम सुना ही होगा HCL का नाम सुना होगा विप्रो का नाम सुना होगा यह कौनसी कंप्रिये सा टेक महिंदरा इंडिया में जो चार बड़े दिगज माने जाते थे IT सेक्टर में उसमें से एक था टाटा कंसल्टनसी सर्विसेश चलर्ट दूसरा था विप्रो तीसरा था इंफोसेस और चौता था सत्यम टेक्नोलोजीज सत्यम टेक्नोलोजीज में एक बार 14,000 करोल का फ्रॉड हो गया था लोगों को जूट बोल बोल के बताया कि बिजनस अच्छा चल रहा है बट प्रैक्टिकली बिजनस की बैंड बजी हुई थी तो राजू रामलिंगन जी कि यह कंपनी हुआ कर दिती किसी दमाने में जब यह फ्रॉड में चली गई तो गर्मेंट ने सोचा कि अगर इस कंपनी को बंद कर दिया और सपोर्ट नहीं किया तो जो फॉरन इंवेस्टर्स का हमारे उपर विश्वास है वो पूरी तरह से खतम हो जाएगा तो गर्मेंट ने इसको बचाय और अकल इस ऑल्सो अ मल्टिनाशनल जाइंट इस ऑल्सो अ मल्टिनाशनल ये और इसके जैसी सेकलो कंपरीज इंडिया में 91 के बाद आ गई बैसिकली और मैजॉर्टी सब का काम वो बीपी ओ गई था बैसिकली थर्ट पॉइंट चल्रेंट इकनोमिक खलोनलिजम ये क्या ह आप किसी भी एक सिंगल प्रोड़क्ट की बाद करिए जो आप ये बोलें कि सर ये इंडियन है और ये इंपोर्टेट नहीं है इधर वी टॉक अबाउट मॉबाइल फोन्स तो वह सैमसंग मार्केट को लीट करता है देन इट इस रेडमी और फिर वो रियलमी और उसके बा जाये और स्पीकर में कान से अवाज को खुद ना सुना ही पड़े समझना गया तो इदने घटिया प्रोड़क्ट इसे बनाते थे सस्ते के चक्कर में इनका प्रोड़क्ट को इंडिया में खरीता ही नहीं था आप चिप्स की बात कर ली जो प्रिंगल और लेस का चिप्स आता है आर दे इंडियन कंपनी बिल्कुल भी नहीं तो एक दो चीजें सौ में से अगर आप छोड़ दें तो इंडियन कंपनी जरूर बनाती है पट नाइंटी एट परसन चीजें कहां से आ रिये सब विदेश से ही आ रही है अब लोग कहेंगे ने सर मारूती कार की बात कर पूरा का पूरा डॉमिनेशन किसका है मारूती के आपर? सूजुकी का है, हुन्डेइ की गाडिया है, सर महिंदरा की इतनी महेंगी गाड़ी आती है थार, उसको कोई चला है वैस तो गाड़ी देखने में लगती है, कि इतनी भेंकर गाड़ी है बहें स्ट्राइब भी कैस तो महिंदरा is an Indian company, टाटा is an Indian company, बट क्या मारूती सुजुची को compete कर पा रहे? No. और कहने को मारूती सुजुची is an Indian company, बट प्राक्टिकली सुजुची का जो dominance है, वो उसको पूरा का पूरा Japanese ही बना देता है. तो विदेशी लोग यहां पर सस्ता समन बेच रहते हैं, जो अ control and there is some sort of economic colonialism. McDonald's की बात कर लीजे, Pizza Hut की बात कर लीजे, Domino's की बात कर लीजे, इंडिया में सब franchise जरूर है, किसी ने किसी Indian person का, but ultimate royalty money किसको जाता है, अमेरिका में इनी बड़े-बड़े businesses को basically, got it? और यहाँ पे लोग क्या सोचते हैं, कभी कोई तीन जनेरेशन एफ़र्ट करेगी, तो जाके McDonald's और Pizza Hut बनेगे, got it? लिख लिजे फास्ट, एक पोइंट और लिख लिजे, Multinational's are exploiting the Indian markets to sell their products and in the process domestic producers are marginalized, इसका क्या मतलब होता है सर? That is to say, their earnings equate with their costs. अगर आपको याद हो किसी जमाने में, मैंने marginal farming और intra-marginal farming आपको बताई थी, जितना हमारे खेत का output है, उतनी तो हमारी पूरी-कूरी लागत लग जाती है, तो हमें बचता कुछ भी extra नहीं है, intra-marginal land कौन सा होता है, जिससे output इतना निकले कि cost कवर करने के बाद भी कुछ surplus बच जाए. तो यहाँ पे भी domestic producers मतलब, Indian businessmen are marginalized का मतलब, जितने बिचारे कमाते हैं, उतना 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 उनका पूरा खर्च हो जाता है, कोई भी business expand करने के लिए money उनके पास बचता नहीं है. चलते हैं, अगले point पे चला, टाइटल डाज, spread of consumerism, अब यह क्या होता है, वही, Alexa अंटी, कितना जादा हम लोगों को products के बारे में aware कर देते हैं, कि लोगों को लगता है कि Alexa जैसी device अगर घर पे नहीं है, या food processor नहीं है, तो लोग महले में पिछडी जाती है, वह हम चंजाती मान लेंगे हैं, और कई महले से बाहर नहीं निकाल दें, advertisement दिखा दिखा कि इतनी banker demand create कर देते हैं, कि लोगों को लगता है कि यही सब कुछ है, खोपड़े में बात गई, नहीं समझ में बात, समझ में आ गया, तो spread of multinational in the country as a consequence of LPG policy has resulted into large scale consumerism, यह तो जो आपकी heading थी, उसी को थोड़ा सा अंग्रेजी में और अच्छे जे translate कर दिया गया है, so variety of global brands has induced the masters to become spendthrift going beyond their means, इसका क्या मतलब होता सर, इतना product आगया बजार में कि लोग afford नहीं कर पा रहे है, but then to loan लेकर, credit card लेकर, EMI पे उसे खरीतना बहुत जरूरी हो रहा है, fashion products आपने देखे होंगे, Michael Kors का purse है, चपल है, one-to-turn का bag है, महेंगा, product है, t-shirt है, मान लीजे, Levi's की, ज़रत नहीं है, बट सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए, हमको यह सब करना पड़ता है, मेरे को नहीं करना पड़ता, आपको नहीं करना पड़ता, बाकी लोगों को यह करना पड़ता है, जिनके बास अकल कम है थोड़ी सी, समझा क्या, और जो अकल मन लोग हैं, वो सरोजनी चले जाते हैं, और वहां से Levi's की first copy, second copy खरीद लाते हैं, क्योंकि कोई cycle से चलने वाला, अगर Levi's की original टी-shirt भी पहनेगा, तो लगेगा कहां से खरीदी है, सरोजनी से खरीदी है, और अगर कार से चलने वाला सरोजनी वाली पहन लेगा, तो लगेगा, original ही खरीदा होगा, is that clear? तो Indian society is adapting, गलत है children, is copying or imitating, adapting नहीं होगा, adapt तो अच्छी चीज़ों किया जाता है, the western culture of spending through boring, तो हमारे देश में था, मारे दादा जी बोला करते थे, कि बेटा जितना चादर हो पाओ, उतना ही फेलाओ, बाहर पैर निकल गया, या तो जुकाम लग जाएगा, तो मच्छर काट लेगा, बट आज के लोग क्या है, अरे चादर गई भाड में, हम बिना चादर गई सुझाएगे, तो कहने का मतलब खर्चा लोग इतना करते हैं, जितनी उनकी कमाई भी नहीं होती है, सिर्फ और सिर्फ किस purpose के लिए, show off करने के लिए, तो मार्केट का, साइस तो एक्स्पैंड कर रहा है बचो, बट क्या इस एक्स्पैंशन से, रियालिटी में कोई एकनॉमिक ग्रोथ हो रहा है, नहीं होता, तो अगर आप पैसे खर्च करके, घर में एक जाडू खरीद के लाते हैं, तो वो फाइदा देगा, आप पैसे खर्च करके, एक जमीन खरीद लेते हैं, तो फाइदा देगा, उस जमीन पे घर बनवा लेते हैं, हॉस्किल बनवा देते हैं, बिजनस करते हैं, तो फाइदा देगा, बट अपने घर में फाल्तू में अलेक्सा की डिवाइस खरीद ली mixer grinder से काम चल रहा था food processor खरीद के लिए AC अल्रेडी window लगा हुआ था पड़ोसी को देखना हुआ से split AC खरीदा अब आज कम करता है हम भी split खरीद लेंगे अरे window AC सही है तो नीन तो चूपती रहे थी बीच-बीच में कम से कम चोर चोरी करने तो नहीं आएगा split AC में घरों में चोरियां जगा होती है बाते हैं समझ में आ रही है चल लए चलिए चपल ठीक चल लए थी offer लगा था one plus one का तो हम टू प्लस टू फोर खरीद लिए फ़स पॉइंट चल डूर लूप साइडेट गो मतलब एंट में बेलट लगाने के लिए जो लूप लगा होता है उसकी ग्रोथ हो रही है नो लूप साइडेट ग्रोड प्रॉससे का मतलब कुछ सेक्टर तो बहुत जादा ब्रो कर जा रहे है और कुछ सेक्टर एकदम पी की, have people copied fourth point, fourth point copy कर लिया, everybody, यह imitating वाला point copy कर लिया, copying word या imitating word लिखिएगा, adapting मत लिखिएगा, adapting मेरे को ठीक लग नहीं रहा है, क्योंकि, so loop sided का मतलब क्या है, there is not inclusive growth process, कुछ areas हैं, जो grow कर जरूर रहे हैं, and वो कौन सा area है, service sector, क्यों ऐसा है भई, क्योंकि आप जब product करीते हैं, तो आपको services चाहिए, कि भई हम इस product को कैसे use करेंगे, बगेरा बगेरा बगेरा, तो call center पे नौकरिया बढ़ रही है, बट agriculture sector एकदर नीचे जा रहा है, जब agriculture sector काम नहीं करेगा, जूट नहीं बनाएगा, वीट नहीं उगाएगा, तो आगे जो इन products को pack करके बजार में बेचते हैं, kangoromital मिलेगा, नहीं मिलेगा, agriculture पूर हुआ, तो automatically महिंद्रा वालों ने सोचा, tractor की sale कम हो रही है, लोग कार बनाना start करते हैं, ऐसे लोग आपको बहुत ज़्यादा, sorry, per month कमा रहे हैं, बहुत ज़्यादा नजर नहीं आएंगे, majority वो 4000-5000 डॉलर वाले होते हैं, बट इंडिया में आपको एक sector ऐसा मिलेगा, जो बहुत पैसा कमा रहा है, सिर्फ उनको compete करने के लिए दूसरा सेक्टर, so-called spending करेगा, अपनी होकाद से ज़्यादा, iPhone खरीदने की हैसियत नहीं है, Amazon पे सर मिल रहा था, EMI पे, और EMI का rate of interest क्या है, 16%, तो पहले तो एक लाग का mobile जिसकी खरीदने की होकाद नहीं थी, वो खरीदे, साथ में 16,000 पे उपर, एक्स्टा देदी, किस्ट है महले में से, शो आफ करने के लिए, तो आपको महले में कुछ लोग ऐसे नजर आते होंगे, iPhone लेक चलने हैं, महेंगी गाड़ी लेके चलने हैं, सब चीज किस पर खरीदी गई है, लोन पर, समझ में आ गया, बच्चा पैदा करने से पहले भी सोचते हैं, बैंक से पूछ ले, बई, बेबी बर्थ लोन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्योंकि हमें BPL हमको चाहिए BBL, बिलोग 40 लाइन थे, और बेबी बर्थ लोन चाहिए हमको BBL, समझना कहें, शादी करने के लोन लेलो, घर करीदना है, चलो घर करीदने के लोन समझ में आता है, गाड़ी कौन सी करीद लिए, 7-seater Tata Safari, और मैंने का, इसमें वो sticker नहीं लगवा है, कौन सा sticker मैंने का, उबर और ओला वाला, मतलब मैंने का, इतनी बड़ी गाड़ी किसले खरीदे हो, लाकर लोग ही नहीं है, कैरा अरे ठीक है, बड़ी गाड़ी तोड़ो comfort आता है, आठ दिन बिजनस करते हैं हाफते में, कितने दिन? आठ दिन, सर दिन तो साथ होते हैं, हाट कैसे हो गए, संडे को डबल बिजनस है उनका, खाली नहीं है, गाड़ी चलाने टाइम ही नहीं है, सिर्फ वाइफ के कहने पर मौले वालों को दिखाने के लिए, उनोंने महेंग तो लूप साइड़ ग्रोथ, तो ज्यादा ग्रोथ किस सेक्टर में हो चलान? आईटी में, क्यों सर? क्योंकि आईटी इस डिरेक्टली रिलेटेड विद विद वाट? सर्विसेस चलान, खोपड़ें बात गई, तो नजर आ रहा है कि देश ग्रो कर रहा है, बट से बोलू कि पडोसी की कमाई बढ़ लई है, आप बोलें ये खाक बढ़ लई है सर, बिजनस करते थे चौपट हो गया, जॉब से निकाल दिया गया, खांदानी प्रोपर्टी थी, उसका किराया आ रहा है, तो देखने में लग रहा है कि कमाई ज़्यादा है बच्चो, आपको इंशॉरेंस पॉलसी नहीं बेचना चाहेंगे, क्योंकि रेंटल इंकम आपकी अर्निंग नहीं है, वो प्रोपरटी की अर्निंग है, आप जिंदर रहें अमर जाएं, ये इंकम तो होती रहेगी, तो हम इंशॉरेंस तो उसका करते है जिसकी लाइफ पे कोई रिस् कमाई है, जीरो, तो आप तो किसी लाइक है नहीं, आप तो आज ही आतमत्य कर लिजे, आप इंतजार क्यों कर रहें हैं, आप नमर रहेंगा, तो रेंटल इंकम आपके एफ़र्ट से बिलकुल नहीं आ रही है, तो वैसे ही, कंट्री में नजल तो आ रहा है कि कमाई बढ़ तो अगर आपके देश में अग्रिकल्चर सेक्टर और इंडर्स्टल सेक्टर अच्हा नहीं चल रहा, तो ये सर्विस सेक्टर सिर्फ आपको पैसे देगा जरूर, ये एक तरह का, आप बोल सकते हमित है, एक तरह का गुबाड़ा है, मेरा पैस आपके पास जा रहा है, आलू ही नहीं है, क्या सब्जी बनेगी, तो यूट्यूब रेसपी देगा कि आलू देगा आपको, रेसपी आलू कौन देगा, बकरी देगी, एकरी कल्चर लोके ने बकरी देगी, लगता है बकरी दूर भी क्या है आज, फार्मिंग सेक्टर आपको आलू देगा, और आल प्रटेटो एड इतैल और यूट्ययम्म क्या कर रहें ने टीचुप लॉट लिख कर रहे हैं यूटूब लिख रहे हैं थो इस पास से इंपास थे टो कोई सोर्र चाहिए यह अगर यह भर हलती जाये थो हो गा क्या एक दिन बंपाट इंफलेशन हो जाएगा देश में, क्यों, फार्मिंग है नहीं, इंडस्टलिजेशन है नहीं, सर्विस सेक्टर को सपोर्ट करने लिए आपको पैसा कहां से मिलेगा, आप लोन लेंगे जाके, बट क्या आप इस लोन को रीपे कर पाएंगे, नहीं रीपे क कर पाएंगे, क्योंकि लोन का पैसा किसके पास जाएगा, जो ब्लॉगिंग कर रहा है यूट्यूब पे, या गूगल पे, उसके पास पैसे आ गए, फार्मिंग है नहीं, इंडस्टलिजेशन है नहीं, वो बजार तो जाएगा सब जी खरीदने के लिए, बट क्या उसको आलू मिलेगा, और जो अवेलेबल आलू है वो दाम बहुत, जादा होगा, कडाई का दाम भी बहुत, जादा होगा, तो एक दिर इंफलेशन भेंकर हो जाएगा, बट चीजें अवलेबल होगी ही नहीं, इसलिए समझ कहां पाएंगे, कॉपी चलर, समझ में आ गया, समझ म production of cash crops for foreign markets, so moral of the story is this, पहले वो cash crops का production जब इंडिया में करते थे, तो भी उनकी कमाई बहुत होती थी, अब उन्होंने भी क्या किया, अपने खेते बेशने स्टार्ट कर दिये, foreigners ने उनके खेतों पे, या तो अलग तरीके का output produce करने की बात की, या वहाँ पे बना लिया पूर जाएगा foreigner या Indian, foreigner, हमाय वाले क्या कह रहे है, जमीन बेच दो, और उसके ओपर बन जाएगा MBA college, और वहाँ से निकलेंगे कौन, महाँ बेकार आदमी, MBA, समझ मा गया, और कुछ brain technically empty, logic समझ मा गया, so forced to import food grains in spite of green revolution, तो green revolution जब आई थी 1965 की इंडो पार्क वार के बात चल रहे हैं, हमने अपने लिए तो self-sufficient food उगाया ही उगाया, as well as specialized in exports as well, बट आज की तारिक में काफी चीजों का हमको import करना पड़ता है, तो क्या हमारे green revolution का कोई फाइदा हुआ, no, क्योंकि हमारे लोग क् YouTuber बन रहे हैं, ब्लॉगिंग कर रहे हैं, PUBG खेलने हैं, तो जितना ज़्यादा खेलेंगे PUBG, उतनी कम available होगी इंडिया में, सब जी, समझ में आगई बात वाई, लिखने इसको चटपट फास्ट, cultural erosion, इसकी तो बेंड बजी गई है, जिस देश के उपर, US का dominance आया, वहां के लोग गईया बकरी भैस बन जाते हैं, सर मतलब, कपड़ा कम बेंडने लग जाते हैं, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि 15-20 साल के बच्चे, 6 और 7 साल के बच्चों के कपड़े पहनना है, और कहते हैं fashion है, तो मैं कहते हो, महीं हमारे महले में एक मुन्ना गाये वाला है, उसकी गईया सब ज़्यदा fashionable है, फटे चीतले बोरे पहननी रेती हो, तो कुछ लोग सोचते कि पटी-पेंट पहनना, चीतले कपड़े पहनना, इस fashion, तो वह मंदिर-मस्जित-चर्च गुर्दवारे के बाद जो बिकारी बैठता है, और इन fashionable लोगों में सिर्फ कटोरे के अलावा कोई फरक नहीं है, तो इनको भी वो कटोरा ले लिना चाहिए, तो मैंने पहली बता हो सकता है कि कपड़े का पेंट कराने बॉड़ी में, खोपने बाद ले स्प्रे पेंट होगा, शर्ट वाला पेंट हो गया, पेंट वाला पेंट हो गया, चलिए भई, तो एक पॉइंट चल्टन, economic prosperity has taken a lead over parameters of life, यह क्या होता है सर, हम उन चीजों पर खर्च करते हैं, जिसक standard of living, होपने में बाद गई, होपने में बाद गई, पका कुछ जनरेशन तो यह सोचती है कि पढ़ाई लिखाई अब बहुत हो गई, अब इस्सेओ पर आखाद है नहीं पढ़ने की, तो माता पितस को 22 साल उमर होगी अब शादी कर दे, कोई करियर की सोची नहीं है, कैसे पैसे आएंगे मतलब ही नहीं है, चार किट्टी पार्टी लेडिस जोइन कर लेंगी, जेंट्स लोग शेटो कलब जोइन कर लेंगे, जितना पैसा कमाएंगे, सिर्फ सोसाइटी को दिखाने की चक्तर में वाजा के बरबात कर देगे, और जो बिचारा इन सब चीजों से दूर है, उसको इंडिया में देहाती बोल दिया जाता है, अजब गजब टाइप के लोग है, और असली पैसा उसी के पास है, जो बिचारा सुबह छे बजए काम पर निकल लिया, उसको केतने गरीब टाइप का आदमी है, तो उनम्हें आ गया, या हपशी टाइप का आदम रही है, ताकि हमारे महले में आंटी लोगें इस तरह निकलती है, और शाम को स्पेशली रेस्टरान जाएंगे सजदच के, जैसे बेटे की पहले ही शादी हो चुकी है, अरे खाना ही तो खाने जाना है, एक पैजामा पहिन लो, एक टीशर्ट पहिन लो, चपपा लोड़ जै मैं पैसा रख लो जरूर नहीं तो बरतन माहिना पड़ेगा, फिर रेस्टरान में जाके फोटो किशाएंगे, और पूरे फेस्बुक पे, इंस्टाग्राम पे, डाइसोग्राम पे, पूरे महले को बता देंगे, और पहले तो घर से निकलते सामें बता देंगे, ताकि फाइपोंने देंगे खॉले फिस लेड को देंगे, लिए उनका बिजनेस है, आपका घर खाली उनका बिसनस की हो गई, ऑन पदाली, समझ गए, बी पॉइंच चलेंट लॉल, एकोन एकोनमिकली इंडिपेंडेंट एड बेलओ रिगार्दलेस ओफ प्स पॉइस्पोरून् इसकाउंट सोन मेरे का क्या आइफोन कर दें कि अगाद नहीं थी तब भी बच्चों खरीद के देदिया इस एट अंडरसुट चपल कौन सी कंपनी खरीदेंगे प्यूमा की औरे कितने की सर्बली सस्ती थी सर वन ट्रिपल नाइन की थी सर और मिंत्रा पे मिड्नाइट सेल आ ज़ीन पर पढ़ेंगे तो जबीन खराब हो जाएगी तो चाहे आप प्यूमा की ट्रिपल नाइन की चपल पहनी है चाहे लखानी की चपल पहनी है कोई फटपड़ेगा लोग कहते है तो सर्क्ट नहीं है प्यूमा में जैदा कमफट है चपल है प्यूमा उना तुड़ा करके लेग लिया और फिर वो और एलेक्स में सेकंड एंडस को बेच रहा है 399 की तो अगें लोग परिवारिक जिम्मेदारियां पूरी तरह से भूल चुके हैं क्योंकि अपने खर्चे इतने बढ़ा लिए हैं वही मरें पूरे नहीं पढ़ते तो हम परिवार को क्या देंग क्योंकि जब फैमिली का बचाने का टाइम था दोनों हातों से एकदम उड़ा उड़ा के खर्च किया है तो जब अब खर्चे की पवंडर आया कोई बात नहीं लड़ता है तो भाई शादी होगी लड़की से ही दहेज मांग लेंगे तो वहां पर इंपर तालित कर रहे हैं तो लॉयल्टी तो फैमिली एंड लॉयल्टी तो वर्ट सुसाइटी विच उस्टू बी देश्ट्रोंग होल्ड अफ इंडियन सोशल कुल्टर आर बींग डिस गार्डट चल्डर वही बी पॉइंट का सो कॉल्ड कंटिनेशन है अब एक साथ भी सको लिख सकते ही समझ में आधरी बात समाझ में आधरी बात लिख लिए जट्परट फास्ट तो पहले मेरिट्स देख लें फिर बताते हैं विच वेश वी शुड गो चल रहे हैं चलिए तो लेफ्ट कॉलम में आपने खांचा बनाया था किस चीज़ के लिए मेरिट्स के लिए वाइबरेंट एकॉ वैसे मैंने आपको भी डी मेरिट्स में दिखा दिया सर्विस सेक्टर के ग्रों होने से ग्रोथ मिल रही है बट जो रियालिटी में अग्रिकल्चर और इंडस्ट्राइजेशन का ग्रोथ होना चीए था उसकी वैसे ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं मिल पा रही है खोपड़े साफ साफ यहां पर लिखा भी हुआ है LPG policies has worked as a great stimulant to industrial production but so called industrial production कौन सा IT industry को तो global recognition मिल गया एक प्रोड़क्ट बता दीजिए जो इंडिया में मैनुफैक्ट्चर होता हो और worldwide बिक्ता हो बच्चो एक नाम दे दीजिए बस है कोई नाम आपके पास अगर आप नाम देंगे भी तो आपको मेरे को यह बताना पड़ेगा कि क्या ये एक Indian manufacturer है नई सर इंडियन तो कोई भी नहीं है कार्ज एक्सपोर्ट होती हैं इसे किस कंपनी की उंदे इडेंगर मारूती तब गाड़ी मॉटर्सareकार्णे किसंद के नाम पे एक्सपोर्ट होती नहीं है basically. तो none of the Indian manufacturers are of the viewpoint जो यहां से चीज़े बनके जाएं. कपड़ा तो सर यहां से एक्सपोर्ट होता है बिलकुल बट यहां पर plant किसने लगाया है? Kelvin Klain वालों ने लगाया है. यह plant उन companies के हैं जो Italy में महंगा कपड़ा बना दी हैं. इंडिया में इनके पास labor सस्ता है, fabric सस्ता है. इसलिए इंडिया में plant खोल लिया, यहां से कपड़ा बनाया और दूसरे देशों में export कर दिया. तो ultimately they are not the Indian manufacturers, they are the global manufacturers for whom India is a cheap industrial hub. That's why they come to India. तो ultimately profit यहां नहीं हो रहा है, कहां हो रहा ह क्योंकि यहां पर बताते हैं कि भई हमारी cost of production, let us say 100 रुपे है, और हमारी जो selling price है, यह 105 रुपे है, तो भई यह 5 रुपे कमाया, लो इस पर tax ले लो, और असलियत यह है बच्चो, यह 100 रुपे का product जिस देश में जाना होता है, उस देश में जाने से पहले इसके उपर न Mumbai के port पर रोका जाएगा, वहाँ पर इस पर stickers लगाए जाएगे और फिर यह आगे इटली जाएगा, ताकि real price Indian government से छुपाई जा सके, due to taxation issues, due to excise duty, खेरब नहीं लगती, export import duty की वैसे चल जाना, तो यह बहुत बहुता खेल होता है इंडिया में, और हमारी जो सरकार है, वो उनके अंतर इतनी अकल, है नहीं, क्योंकि उनको तो वो 400 पार, 300 पार, यही सब चल लाएगा, मंदिर बनवाले, मस्जिद तुलवादे, समझना कि अच्छ बनवाले, अच्छ में सब लोग वाइट कपड़ा नहीं पहनेंगे, यह लोग कपड़ा पहनेंगे, और दिखाए इस पागल बंदी चलती अपने देश में, कोपलेम बाद गई, कोपलेम बाद गई, चलिए, कॉपीट फर्स पॉइंट चलो, सेकेंड भी कोपी कर लिया, चलिए लिखे इसको, थर्ड पॉइंट, फिसकल डेफिसिट, लोग कहेंगे सर यह क्या होती है, आपको फिसकल मैक्रो में नहीं पड़ा, जब भी हमारे देश की कमाई, जिसे क्या बुलते हैं हम लोग, पबलिक रेविन्यू, फॉल्स, शॉट, ओफ, हमारे देश में होने वाला खर्चा, सरकार के हातों के द्वारा, इस कॉल्ड अज़ बाद चलिए, पबलिक एक्सपेंडिचर, सेके हम बोलते हैं, what is called as deficit, तीन तरह की होती है, एक होती है primary deficit, एक होती है fiscal deficit, समझना क्या, and many a times taxation से भी ये issue related होता है, हम इसको revenue deficit भी बोलते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, रोजमरा के खर्चे जादा और रोजमरा की कमाई कम, इस deficit को क्या बोलेंगे, revenue deficit, अब इसको करने के लिए, आपके पास दो हतकंडे हैं, कौन से दो हतकंडे हैं, या तो आप borrow कर लीजे, क्या कर लीजे, borrow, और या तो नया so-called currency बना लीजे, अगर currency अल्रेडी हमारी country में optimum है, और आपने अपनी कमी को पूरा करने के लिए currency छाप ली, तो देश में currency बढ़ेगी, उन तक पैसा पहुत सकता है, जिनको पैसी की कोई ज़रत, नहीं है, और वो रहीज community सस्ती चीजों को भी महेंगे दाम में खरीच सकती है, तो it will lead to what children, inflation, तो क्या government को ये काम करना चाहिए, बिल्कुल नहीं करना चाहिए, तो western countries में deficit financing का मतलब होता है, printing of more currency, but Indian context में इसका मतलब है, borrowing, तो हम borrow कर लेते हैं, is that clear, अब रोजबरा के खर्चे जादा, रोजबरा की कमाई कम, तो revenue deficit, ऐसा ही एक concept है, अब जब आप पढ़ेंगे government budget, तो मैं और focus कर पाऊंगा आपको, आप इसको पूरा करने के लिए, क्या करेंगे, borrow करेंगे, और borrow free में तो आप करेंगे नही दिन बर दिन, बढ़ती जा रही है, is that clear, क्यों बढ़ती जा रही है, क्योंकि जो हमारे businessmen ने उनको support करने के लिए, हमको पैसा lend करना पढ़ रहा है, तो उनको पैसा देने के लिए, हमको कहीं से borrow करना पढ़ रहा है, तो physical deficit हमारा किसी जमाने में बढ़ गया था, बट जब ये companies विदेश से इंडिया में आई, तो पैसा ले के आई, और काफी हमारे Indian businessmen को इन विदेशी कंपनियों में raw material या spare parts supply करने का मौका मिला, तो उन companies का भी थोड़ा सा benefit हुआ है चल रहा है, बट ultimately long run में अगर देखा जाए, तो विदेशी कंपनी जादा कमाएगी, Indian supplier of raw material comparatively कम कम हैगा, fundamental logic is understood well, so fiscal deficit कहां साड़े 8 प्रतिशत हुआ गरता था, जो गिर के कितना हो गया, साड़े 3, तो विदेशों के आने से Indian businessmen को थोड़ी सी रात तो मिली है, बट अगर वो primary manufacturer नहीं बन जाते, तो profit ultimately हमारा foreign counterpart ही कमा के ले जाएगा, समझ में आगई बाचलन, समझ में अगई बाच, has everybody copied the second point, चलिए, ये check on inflation कैसे सर, 11, 12 और 13, 14 से लेकर inflation का rate 6.9 था, ऐसा क्यों सर, क्योंकि इस दौरान भी हमारी country में उतने goods and services available नहीं थे, चितनी demand थी, तो जो available था, that used to be sold at a very high price, 14, 15 के बाद, जब हमारी मोधी जी की सरकार आई, and definitely ये इस government की पीछे तारीफ है, कि ये लोग थोड़े fast हैं, और ये business को बड़ा बढ़ावा देना चाहते हैं, तो इन्होंने थोड़ा सा industrial production को बढ़ाया चलिए, गुजरात का आपने gift city सुना होगा चलिए, इंडिया का सबसे बढ़ा industrial हाब चलिए, इसकी वज़े से foreign capital त इनको भी काफी promote किया गया, तो as a result, inflation की वैसे क्या हुआ, rate of interest बढ़ गया, जिससे businessman की cost of investment बढ़ गई, उतना लुकसान नहीं हुआ, क्योंकि हमने इस product को जब market में sell भी किया, तो price बढ़ा के sell किया, क्योंकि market है, इसलिए big गया, बट क्या average Indian इन चीज़ों को महेंगे दाम पर खरीक पाएगा, तो ये एक तरह का demerit भी है चल रहे हैं, but again, 18-19 तक हमने इतना पैसा in undisclosed को दे दिया, इतने कम rate of interest पे दे दिया, तो जो inflation का concept था, ये automatically controlled हो गया, are people getting this point, तो यहां पे गलत interpret मत करिएगा, ये जो line लिखी हुए है चल रहे हैं, इसके नीचे ये paragraph है, और इसकी वज़े से, this all have been controlled basically, third point copy roll, consumer को choice मिल गई, had there been no so-called globalization children, क्या आप foreign products इंडिया में आते, no, तो sir, आए भी तो कौन फाइदा हुआ, हाँ ठीक है, फाइदा थोड़ा कम हुआ, but again, you got a choice, नहीं तो वही पजामा, लूंगी, दोती, यही सब चलता, अब पता लगा है, आदमी तीन मीटर का पैजामा है, लूंगी पहना हुआ है, इतने में तो तीन लोगों के लिए ट्राउजर बन जाए, तो यहाँ पर थोड़ा मैं globalization को support करता हूँ, Indians, आप कभी जैपूर जाहिए, वहाँ के किले में देखिए, वहाँ के राजा महराजा जो कपड़े पहनत So consumers got a choice and large variety of goods are made available to them children, अब इसी large variety के चक्कर में consumerism भी थोड़ा सा बढ़ता जारा था और वो देश के लिए नुकसान दाई सा भी थोड़ा, समझ में आगी बाचले, चले, remaining we'll be doing in the next lecture, which will finish off this chapter and we'll switch off this and switch on to Macro.